अगर खाना हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी हो तो फिर खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। आज मैं ऐसी ही रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आज बना रहे हैं स्प्राउट्स का चीला, जिसे हम पोहा मिलाकर भी बनाएँगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। आलू की फीलिंग इसके अंदर बनाएँगे हम डालने के लिए, वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए बातें ना करते हुए फटाफट से स्टार्ट करते हैं रेसिपी। इसके लिए हमें सबसे पहले स्प्राउट्स चाहिए। स्प्राउट्स मैंने पहले ही बनाकर रखे हुए हैं। मूंग की दाल को, जो साबुत मूंग की दाल होती है, उसको दो तीन घंटे के लिए आप पानी में भिगो कर रखिएगा। उसके बाद एक कॉटन के कपड़े में टांग दीजिएगा दस से बारह घंटे के लिए। जैसे आपको लगे कि कपड़ा थोड़ा सा सूखा हो रहा है, आप उस पर छींटे मार दीजिएगा। दस से बारह घंटे बाद अंकुरित हो जाती है स्प्राउट्स और अगर आप इसे फ्रिज में उठाकर रखना चाहते हैं तो इस तरीके से एक बाउल के अंदर कपड़े में ही लपेट कर रखिएगा। ये मैं चार से पाँच दिन पहले के स्प्राउट्स यूज़ कर रही हूँ और बिल्कुल फ्रेश हैं और बहुत अच्छे हैं। अगर आपको स्प्राउट्स बनाने की रेसिपी चाहिए तो फिर आप मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में। एक कप स्प्राउट्स ले लिए हैं, अब इन्हें अच्छे से धो लेंगे। सिर्फ एक बार पानी डालिएगा और इन्हें रगड़िएगा मत बिल्कुल भी, बहुत ज़्यादा हल्के हाथों से इस तरीके से, और इन्हें छलनी से छान लीजिए जिससे कि इनके अंदर जो पानी है वो सारा निकल जाए। इससे बना हुआ जो हमारा चीला है बहुत ही हेल्दी होता है। बच्चे वैसे तो मूंग की दाल खाते नहीं हैं, लेकिन इस तरीके से आप खिलाएंगे तो वो ज़रूर खाएंगे। वन थर्ड कप यहाँ पर मैंने पोहा लिया है, आप मोटा या पतला कोई सा भी पोहा ले सकते हैं। पोहे में थोड़ा सा पानी डालिएगा और सिर्फ एक बार ही हमें इसे धोना है। धोने के बाद पोहे में से जो पानी है वो अच्छे से निकाल दीजिए और इसमें थोड़ा सा पानी डालकर रख दीजिए तकरीबन दो मिनट के लिए, जिससे कि पोहा सॉफ्ट हो जाए। सिर्फ दो मिनट के लिए ही रखना है, ज़्यादा देर नहीं रखेंगे। और दो मिनट बाद हम इसे मिक्सी जार में निकालेंगे। जार में डालने के बाद यहाँ पर स्प्राउट्स भी ऐड कर सकते हैं। आप कम या ज़्यादा स्प्राउट्स अपने हिसाब से ले सकते हैं। जितने यहाँ पर मैंने स्प्राउट्स लिए हैं इसमें छः से सात चीले बनकर तैयार होते हैं मीडियम साइज़ के। अगर आप कम बनाना चाहते हैं तो बाकी जो स्प्राउट्स हैं वो फ्रिज में आप रख सकते हैं कॉटन के कपड़े में। थोड़ी सी कर्ड डालेंगे, बड़े चम्मच लिया है मैंने यहाँ पर दो, और कर्ड से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और साथ ही इसके अंदर आप जितनी आपको आवश्यकता लगे पानी ऐड कीजिएगा। मैंने वन थर्ड कप डाला है। इसको हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना होता, नहीं तो फिर जो चीला है उसे बनाने में दिक्कत आती है। बिल्कुल बारीक सा मैंने इसका पेस्ट बना लिया है इस तरीके का। इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कीजिए और देख लीजिए, अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा गाढ़ा है तो हल्का सा पानी और डाल दीजिए इसके अंदर। मुझे ये ठीक लग रहा है इस टाइम, तो मैं इसे एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र करूँगी और बाउल में डालते हुए हल्का सा जार को धोकर पानी डालूँगी, तकरीबन दो से तीन चम्मच, ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना पानी।
अब यहाँ पर हमें इसे मिक्स करना है अच्छे से और इसमें नमक डाल दीजिए थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग और नमक डालकर हम इसे रख देंगे साइड में, क्योंकि हमें मिक्सचर तैयार करना है अभी आलू का, जो कि इसके अंदर हमें डालना है। तो मैंने पहले से ही चार से पाँच आलू को बॉईल करके रखा हुआ है, जिन्हें छील लिया था मैंने, और अब हम फटाफट से बना लेते हैं इसके साथ खाई जाने वाली फीलिंग। तो ढककर रख दीजिए आप इसे जब तक हमारी जो फीलिंग है बनकर तैयार होगी। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच तेल। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसके अंदर डालिए एक चम्मच मस्टर्ड सीड्स या राई दाना। साथ ही डाल दीजिए एक चम्मच भरकर चने की दाल और एक चम्मच भरकर डालिए सफ़ेद उड़द की दाल। कढ़ी पत्ता डाल दीजिएगा, मेरे पास स्टोर करा हुआ कढ़ी पत्ता था तो सात से आठ कढ़ी पत्ते मैंने डाले हैं। आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश कढ़ी पत्ता यूज़ कीजिएगा। और जब तक ये दाल पूरी क्रंची नहीं हो जाती, चटक नहीं जाती, तब तक आप इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लीजिए। अब इसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज डाली है मैंने, जिन्हें मैंने रफली लंबे टुकड़ों में काट लिया था और इसे हमें थोड़ा सा बस सॉफ्ट करना है, प्याज को गोल्डन नहीं करना है। दो से तीन मिनट के अंदर ही प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाती हैं तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिए। टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालिएगा, मैंने आधा चम्मच डाली है और वन थर्ड टेबल स्पून में यहाँ पर हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। बस इतने ही मसाले इसके अंदर जाते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा मिक्सचर बनकर तैयार होता है। चला लीजिए इसको और बॉयल्ड हुए आलू इसके अंदर आप डाल दीजिए रफली मैश करके। मोटे मोटे से रफली मैश करेंगे। अगर आपको इसका बारीक सा या पतला सा थोड़ा सा मिक्सचर चाहिए तो आप इन्हें बहुत ज़्यादा मैश कर सकते हैं। मुझे इसी तरीके से पसंद है तो मैं ऐसे ही डालती हूँ और इन्हें आप चला लीजिए। अब यहाँ पर हमें डालना है आधा चम्मच चाट मसाला। चाट मसाले से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो इसके अंदर आधा नींबू का रस भी डाल सकते हैं निचोड़ कर। अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए और आपको लगता है कि ये बहुत ज़्यादा मोटा है तो थोड़ा सा मैश कर लीजिए इसको। स्टफिंग बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसे गैस से उतार दीजिए और एक तवा रख दीजिए गैस पर। तवा हमने नॉन स्टिक यूज़ किया है, आप कोई सा भी तवा ले सकते हैं और तवा हमने प्री हीट होने के लिए मीडियम आंच पर रखा है। और बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है चीला बनाने के लिए। अब एक चमचा हमने बैटर लिया है और इसको गरम तवे पर डाल दिया है। तवा बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और ठंडा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। मीडियम आंच पर गर्म तवा है और जब आप बैटर को पूरा फैला लें तो आंच को मीडियम ही रहने दें, हाई या फिर लो ना करें। इस तरीके से राउंड राउंड करते हुए हमने सारा बैटर फैला लिया है, एक चमचा था जो, और बहुत अच्छा हमारा चीला बनकर तैयार होगा। जब चीले का जो बैटर है वो पूरा सूख जाए अच्छे से, तभी हमें इसे पलटना है। नॉन स्टिक तवे पर बना रहे हैं तो ये जो हमारा चीला है अपने आप ही ये किनारे छोड़ देता है।
अब हम इसके ऊपर एक या दो चम्मच देसी घी या फिर तेल डाल सकते हैं और इसे हम पलट देंगे जब ये किनारे छोड़ देगा। जब तक पूरी तरह से चीला नहीं पकेगा एक साइड से, तब तक आप इसे नहीं पलटिएगा, नहीं तो ये टूट जाता है। और जब अच्छे से ये पक जाए, सिक जाए तो आप दूसरी साइड इसे टर्न करके दो मिनट के लिए दोबारा से सेक लीजिए। और सेकने के बाद इसके ऊपर थोड़ी सी स्टफिंग रखिए अपने हिसाब से कम या ज़्यादा, और आप इसे इंजॉय कीजिए। कर्ड के साथ खा सकते हैं आप इसे, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसमें बहुत ज़्यादा पौष्टिक तत्व होते हैं, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। बच्चों के टिफ़िन में आप इसे दे सकते हैं, ये बहुत टेस्टी लगने वाला है सबको।
अगर आपको स्प्राउट्स और पोहे का ये चीला पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप भी इस टेस्टी से चीले को बनाइए, खाइए और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मिलती हूँ आपसे ऐसी ही हेल्दी, डिलीशियस और यूनिक रेसिपी के साथ। अपना खूब ख्याल रखिए। नमस्कार।